Hello and welcome back to my channel cravings by Warisha. तो आज की वीडियो में बनाने वाले हैं एकदम Street style lajpat nagar में जो ये राम लड्डू मिलते हैं, बिल्कुल वैसे ही राम लड्डू। मैं कुछ आपको टिप्स और ट्रिक्स भी बताऊंगी जिससे आपको ये एकदम ही Street style वाला फ्लेवर मिलेगा और साथ में ये चटनी जो कि बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनी हुई है और ये किस तरीके से इतने फ्लफ़ी हुए, सब मैं आपको बताऊँगी। वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, एकदम ही आपका Street style फ्लेवर आने वाला है। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपको यहाँ तीन तरह की दालें ले ली हैं, जिसमें है moong dal, chana dal, urad dal. जो भी इनके मेजरमेंट्स हैं वो लिख दिए हैं। moong dal सबसे ज़्यादा होगी, उससे कम चने की दाल होगी और उससे कम urad dal होगी। अगर आप पे एक परसेंट urad dal नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, इसको आप खाली chana dal और moong dal से बना सकते हैं। इस दाल को मैंने दो घंटे के लिए भिगो दिया था। आप चाहो तो एक डेढ़ घंटा भिगो दो, दो तीन घंटा भिगो दो, सही रहती है। और इस दाल को भिगोने के बाद बहुत अच्छे से मैंने यहाँ पे धो लिया है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक हरी मिर्च और साथ ही में छोटा सा, बहुत छोटा सा अदरक का टुकड़ा। अब आपको क्या करना है कि इस दाल को आपको कम से कम पानी डाल के, मतलब जितना कम पानी आप डाल सकते हो उतना कम पानी डाल के इसका एक पेस्ट बनाना है। आपको पानी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं डालना है, अदरवाइज़ दाल अच्छे से नहीं हमारी फ्लफ़ी हो पाएगी, अच्छे से बीट नहीं हो पाएगी और वो फ्लेवर नहीं आ पाएगा। मैंने पीस ली कम से कम पानी डाल के। अब मैं डाल रही हूँ इसमें सॉल्ट और हमने इसको अदरक और हरी मिर्च के साथ ही पीसा था। अब मैंने डाल दी यहाँ पे हींग। अब मैं यहाँ पे इसको बीट करना स्टार्ट कर रही हूँ। मेरे पास इलेक्ट्रिक बीटर है, मैंने वो ले लिया है, बट अगर आप पे नहीं है तो कोई इशू नहीं है, जो मैनुअल वाला बीटर आता है आप उससे भी इसको बीट कर सकते हो। कम से कम आपको सात से आठ मिनट तक मैनुअल बीटर से करना है। इलेक्ट्रिक है तो आप दो तीन मिनट चला दो इसको और कुछ टाइम बाद दिखेगा एकदम ही नहीं है, फ्लफ़ी फ्लफ़ी वाइट वाइट सी हो जाएगी। इतने ये बीट हो रही है, इतने मैं आपको दिखाती हूँ चटनी का सामान। आपको चाहिए थोड़ा सा धनिया, लाइक एक मुट्ठी भर के धनिया ले लो। धनिया से आधा आपको चाहिए मूली के पत्ते, छोटा सा अदरक का टुकड़ा और, और दो तीन हरी मिर्चें। जितना धनिया है उससे आपको आधे लेने हैं मूली, यानी कि raddish जो होता है उसकी लीव्स। और आपको इन चीज़ों का फ़िलहाल बना लेना है एक पेस्ट। देखिए हमारी दाल कितनी अच्छी तरीके से बीट हो गई, इनका कलर भी इनफैक्ट चेंज हो गया है, वो येलो इससे ना बीट हो के एकदम वाइटिश वाइटिश सा कलर हो गया है। इसको फिर से हम लोग चलाएंगे ताकि इसके अंदर जो हमारे एयर है वो अच्छी तरह से वो हो जाए, बन जाए। अब हम लोग क्या करेंगे, जो हमने पेस्ट बनाया था ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है और बहुत वीडियोस में आपको ये लोग नहीं बताएंगे कि आपको ये पेस्ट डालना होता है इसमें जो अभी हमने बनाया है। और इसी से जो राम लड्डू के अंदर फ्लेवर आता है, खुशबू आती है, बहुत ही डिफरेंट आती है। तो अगर आप ये पेस्ट नहीं डालोगे तो वो Street style फ्लेवर नहीं आने वाला है। यही वो Street style मार्केट वाले जो राम लड्डू होते हैं उसमें डलता है, जिससे बहुत ही अच्छा सा एक बहुत ही डिफरेंट हमारे पकौड़ों में जो टेस्ट आता है। तो ये डाल के फिर को आपको बहुत अच्छी तरीके से इसको चला लेना है, कम से कम दो तीन मिनट और, जब तक ये और फ्लफ़ी नहीं हो जाएगी। अब मैंने चटनी जो बनाई थी उसका पेस्ट यहाँ पे रेड रख लिया है। अब हम डालेंगे बाद में इसमें नींबू का रस। मैंने यहाँ पे कम से कम आधा एक नींबू निचोड़ दिया था।
नींबू के रस से ना ही टेस्ट बल्कि बहुत ही अच्छा कलर भी चटनी में आता है। आप देख रहे हो कितना ही अच्छा लाइट ग्रीन सा कलर यहाँ पर आया है। तो नींबू बहुत ही अच्छा चटनी को एक कलर भी देता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जब भी कोई चटनी पीसो उसमें नींबू मिक्स कर लो। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ सॉल्ट। बस अब हमारी चटनी जो है राम लड्डू की वो हो गई है तैयार। एकदम ही स्ट्रीट स्टाइल चटनी है। लुक एट द कलर, कितनी ही अच्छी लग रही है ना ये। अब आ जाते हैं हम लोग अपने इस बैटर की तरफ। इसमें हमें डालनी है अब हल्दी, थोड़ी सी हल्दी आप डाल दो अच्छे से कलर के लिए, बाकी हींग वगैरह तो हम डाल ही चुके हैं इसमें। और फिर से आपको हल्दी डालने के बाद इसको बहुत अच्छे से चलाना है। आपको हर इंग्रेडिएंट डालने के बाद इसको चलाना है जिससे कि और अच्छे से दाल मिक्स हो पाए और हमारी और अच्छे से ये फ्लफ़ी हो पाए। जितनी फ्लफ़ी होगी उतनी अच्छे तरीके से फूलेंगे। अगर आपने नहीं बीट की तो ये फ्लफ़ी नहीं होगी और ये बिल्कुल भी नहीं फूलेंगे, वो टेस्ट नहीं आएगा। अब आपको करने लेना है तेल गरम और आपको इसको गरम तेल में डालना है। ध्यान रखिएगा गैस बहुत, मतलब आपकी हीट बहुत तेज़ भी ना हो, बहुत हल्की भी ना हो, मीडियम पे आप फ्राई कर सकते हैं। अब देखो मैं स्पून की हेल्प से डाल रही हूँ, आप चाहो तो आप हाथ से भी डाल सकते हो, बट स्पून से मुझे काफ़ी अच्छा आइडिया लगा। ये काफ़ी ना गोल गोल पड़ रहे थे, इनका शेप भी ख़राब नहीं हो रहा था, बट आप डेफिनेटली चाहो तो अपने हाथों से भी डाल सकते हो। बट इस तरीके का कोई आप पे गहरा स्पून है तो उससे डाल के देखिएगा, आराम से डल रहे थे और हाथ भी गंदे नहीं हो रहे थे। और आप देख रहे हो ये कितना ही फ्लफ़ी हमारा बैटर है। और आप राम लड्डू को ध्यान से देखो, इनका जो वो ऊपर पार्ट है ना एकदम फूल के आ गया है, आप देख रहे हो। और ये सारे राम लड्डू ना तेल के ऊपर फ्लोट करने लगे हैं। इसी से इंडिकेट होता है कि बैटर बहुत अच्छी तरह आपका फ्लफ़ी हो गया था, फूल गया था। देखो सारे लड्डुओं का ऊपर से जो ना दाल है वो ऊपर फूल के एकदम बाहर आ गई है, इंडिकेटिंग कि ये बहुत अच्छे से अंदर से कुक हो गए हैं, बहुत ही अच्छे से फ्लफ़ी हैं। अब मैं इनको फ्राई करने का हैक ये है कि आपको बहुत तेज़ फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है। अब इस स्टेज पे जब ये फूल जाएँ, जब ये फूल जाएँ, फूलने के बाद आप फ्लेम कर दो लो से मीडियम के बीच में और इसको बहुत ही अच्छा सा क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। येट कलर आपको डार्क नहीं करना है, आपको ना बहुत ही लाइट गोल्डन ब्राउन इनको फ्राई करना है, येट बहुत ही क्रिस्पी। तो ध्यान रखिए तेज़ फ्लेम पे मत करिएगा, अदरवाइज़ ये अंदर से पकेंगे नहीं, क्रिस्पी भी नहीं होंगे और बाहर से जल जाएंगे। कलर हमें इनका ज़्यादा चेंज नहीं करना है, कलर हमें इनका बहुत ही लाइट ब्राउन रखना है, क्योंकि आपने मार्केट में देखा भी होगा कि जिनका कलर होता है वो बहुत ही लाइट येलो सा होता है, येट वो बहुत ज़्यादा अच्छे से कुकड होते हैं और क्रिस्पी भी होते हैं साथ के साथ। तो फ्लेम मेरी फ़िलहाल अब लो ही है क्योंकि ये सारे राम लड्डू फूल गए थे और इस तरीके से दूसरी साइड से भी मैं इनको बहुत अच्छे से सेक लूँगी और क्रिस्पी कर लूँगी। इतने राम लड्डू फ्राई हो रहे हैं, आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर भी कर दो। मैं अपने चैनल पे बहुत सारी वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन, बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके की रेसिपी शेयर करती हूँ और मैं अपने चैनल पे शॉर्ट्स भी डेली डालती हूँ। तो बहुत रेसिपीज़ लॉन्ग फॉर्म के अलावा शॉर्ट फॉर्म कंटेंट में भी होती हैं। तो अगर आपको शॉर्ट्स देखना पसंद है, shorts of course time saving भी होते हैं, तो अभी अभी जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर भी कर दो। इनको निकाल लेंगे। अब आपको बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप जो यहाँ पे करना होता है बनाने के लिए, वो लेना है मूली यानी कि raddish, उसको आपको ग्रेट कर लेना है।
ग्रेट करके आपको इस मूली में धनिया मिक्स करना है, इसे मैंने मिक्स कर रखा है धनिया। अब करते हैं इसको सर्व, यानी कि प्लेटिंग की बारी। मैंने थाल ली, उसमें चटनी मैंने डाल दी, साइड में मूली, धनिया और ये ले लिए मैंने राम लड्डू। बहुत ही फ्लफ़ी, बहुत ही बढ़िया बने थे। आप चाहो तो इस मिर्च को भी इस दाल के मिक्सचर में फ्राई कर सकते हो, बट क्योंकि मुझे खानी नहीं थी तो मैंने फ्राई नहीं की, ऐसी गार्निश के लिए रख दी। अब करते हैं एकदम बाहर जैसी प्लेटिंग, इसी से बाहर के वो लोग करते हैं। इन राम लड्डुओं पे आपको डालनी है खूब सारी घिसी हुई मूली और फिर खूब सारी ये खट्टी खट्टी चटनी। इस चटनी का तो मतलब बहुत ही बढ़िया टेस्ट होता है यार। ये जो मूली के पत्तों से अलग सा टेस्ट आता है ना, वो बहुत अच्छा लगता है। इस स्टेज पे आप चाहो हरी मिर्च कट करके भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे धनिया डाल दिया थोड़ा सा। अब मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ चाट का मसाला। चाट का मसाला जो भी आपके पास हो आप डाल सकते हो। मैं यहाँ पे चंकी चाट मसाला यूज़ कर रही हूँ, मेरा पर्सनल फेवरेट है, मुझे बहुत पसंद है। और मार्केट में ना अगर आप चाहो उनसे बोलो तो वो खट मीठी चटनी भी, यानी कि सौंठ जो होती है वो भी डाल के देते हैं। बट क्योंकि मुझे इसको एकदम खट्टा खट्टा रखना था तो मैंने सौंठ नहीं डाली। वेराज अगर आपको सौंठ भी पसंद है तो आप इसके इसी टाइम पे मीठी चटनी जो होती है गुड़ वाली या फिर आपकी शुगर और खटाई वाली, अमचूर वाली, वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो। और बहुत ही बढ़िया से बन के रेडी हो गए हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye.